हाई प्रामन विश्वास और मैं आप सरी का स्वागत करता हूं हमारा अपना चैनल के सी यानि रापकोर्ड गेमिश्टी हम आज यहां पर लेके आए हैं मौल बॉल्सट का विडियो लेक्चर नमबर टू पहले लेक्चर में मैंने तुम लोग को एक इंटूरक्शन दिया था पना और कि मोल क्या होता है कि एक नमबर है उस नमब को हम आ पर लांप समझा रहता है तो जो बच्क्च लेक्षर को नहीं पर सेर्च करो मोल कॉंसेट लेक्चर नंबर बाइन रमन विश्वास और इसको देखने के वार यहां पे आने के बाद जो हम नुमेर्कल करेंगे तो हमारे सभी मोल कॉंसेट से रिएक्टेड कॉंसेट्ट कॉंसेट्ट क्रिष्टल क्लियर हो जाएं देर्ता खत्थे में चैक्टी तो इसका आच लेक्चर मईसीट पर अमन विश्वास और यह हमारा निवेकल कोंशन मोल को disse और फिक्ट्षर के माले में कि अबढ़ा रिए अब आ हो यह पुई अब यह नंबर क्या है इतने सारे पार्टिकल को जब एक जगा रखा जाते हैं तो इसको बने पार्टिकल के लिए और यह पार्टिकल को मैंने एक जगा पर रखा है इतने सारे पार्टिकल को इस बॉक्स के अंदर मैंने रखा है तो मैं क्या बनुगा इतने बड़े नंबर को लिखना मुझे पसंद नहीं है तो मैं इसको क्या दोड़े इसौट्ट फॉर्मेट में रिखते हुआ इसी को मैं क्या इस फॉर्मेट में भी उड़े पावर और यहां पे फॉब्स के ओंद यहां पर नबर ओंब जो है वह अगर दो तो मैं क्या बोलूँगा वन्मोल मॉलेक्यूस अगर इतने सारे जो है अंडे हैं तो मैं क्या बोलूँगा वन्मोल एक तो जो भी चीजे को इतने सारे नंबर्स को तब एक साथ रखा जाता है तो उसको वर्णियों कहते हैं और वहां तो लास्ट वीडियो लेक्ष्टर में तुमको कुछ रिलेशन भी बदाये कि मोल जो होता है हमारा मोल और उसका इटीन चीजों के साथ होता है एक होता हमारा दो मतलब वाल्यू किसके लिए हो अगर एक मोल है एक मोल तो उसका वालिम कितना होगा वाल्यू पास है वाल मोल कहसे है तो कितना होगा कि अगर मैं सब्सक्राइब करें तो यह जो ग्राम एक मास में ने कर्वाट किया था जो हमने ग्राम में उसको कनवर्ट में क्या था वही मास एक मोल मास होता है यह जो भी यहां पर यह जो रिलेशन हमको याद रहना है तभी हम इससे रिलेटेड नियुमेंकल सॉल्ट करता है तो चलो यहां पर एक इसको आपनों वाला समझ तो इससे रिलेटेड एक नियुमेंकल रिलेटे जिससे हमनों को और अच्छे समझ भाए कि हम किस तरीके से करेंगें मैं बहुत से सिंपल कोशिण करने वाला मेंटा एक तम बेसिक वाला कोशिण हम यहां पर रिलगा ताकि तुछ अच्छे समझ आ जाए कि अकि नहों को कर क्या रहे है और वालो भी मैं तो याद कर वाला हुआ है जैसे एक कोशिण सिंपल से रिखने है जैसे में कैल्कूलेट कैल्कूलेट इस दिनमबर इस दिनमबर ऑफ मोल्स तो फिप्टी फोल ग्राम सोटियम है मालों 54 ग्राम होने जाए तो इसको क्या देखना पड़ेगा अब द्यान से समझना इस कोशिट का मतलब क्या है तब ही तुम आगे जाके करणा इसका मदब कर एक पूर्टा सा सोडियम का तुगड़ा है और यह तुगड़ा है इसमें एक तंस होती है कि इसका वजन मुझे मालों इसका वजन कितना है वेट कितना है 54 ग्राम है तो हमको क्या बताना है कि इसके कितने एक इसमें कितने एक पूर्म हमको बताना है इसमें कितने एक तो कैसे निकाने इसमें दिमाद लगा यह कौन सा एडम कौन सा एलिमेंट यह सोडियम है अटको मुझे एक के इतना मालों होना अचीन है बैडा कि स्षोडियां की होता है उसका जो मांस होता है इस 23 और यह क्वेश्यम का मांस कितना होता है 23 और यह 23 जो जो इसको हम लोगो cannabis चालते है यह hydrogen से 23 टैंक्स हैंबी यह जो नीकिन चैसे ही यहां पे 6.02 इंटो 10 to the power 23 एक्टम्स लेता हूं तो यह किस में करवाट हुजाता है 23 ग्राम में करवाट हुजा इतने पार्टिकल्स को जब इसाथ रखूंगा तो इसका मास किता हुजा है 23 यही तो मैंने कल्पी सिखाया था लास्टेट्चर में जाके देखो यही चीज मैं वह मैंने का मतलब क्या होगा 23 ग्राम वहाँ पास यही उसको भाज़ में ग्राम तो वह समय ना इसका मास कितना होता है 23 ग्राम हमको कितना दिया गया है 54 ग्राम और है तो आमनो दो, B-node, 1-node, sodium, sodium, 1.23, एक मोल sodium का रेंटिकता हुआ, 23 गाहु अगा, एक मोल सोडियम का रेंटिकता हुआ, 23 गाहु चाहु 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 चाहु. सब्सक्राइब तो दिमाग है 23 को एक मोल बोलते हैं ठीक है 23 को एक मोल बोलते हैं तो एक ग्राम को टितना बोलेंगे वन मोल पॉन 23 को और यहां पर 54 गाम नहीं है तो बन गाम के निकारो तो यहां पर इसी को सलाव रिखेंगे 23 गाम और सोडिया इस इक पर टू वर्मोल एक मोल होता है देन वन मोल वन गाम और सोडिया वहां वन गाम के निकारो तो यहीं तो नहीं तो नहीं यहां आए और सोडिया तो एक गाम के साथ है कि इसके साथ मंटिप्राइब कर देखें तो बाद पॉन 23 इन्टु फिफ्टी-फोर मोस्ट कितने पूस टेंगे जानी की 54 दिवाइब बाइब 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 25 इसको काटेंगे के 2.34 मोल इसको काटेंगे यह हमारा आपा मोल्स में हमने कर वाट होगे लेकिन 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 चाहिए लेकिन इसको सॉल्व करने से पहले तुम्हें एक चीज़ देख देख दो मैंने जो लास में बताया था कि मोस क्या होते हैं मोस इक्वाल टू गीवें वेट अपॉन एक्टमें तो एक्टमिक वेट ये अटम जैसे अटम था तो गीवें वेट मतलब जो पॉस्चिंट में दि वेट्थी ग्राम तो इसके अटम चलता है और यही तो हम निक्रिया थे इतना लंबा चोड़ा नागर के सिद्ध से नहीं किया हुआ है दिवाइड अपाई है है उसका अटमिक वेट ले लेंगे उससे हमाई पास आंसर आ जाए और यहां से किता है तो पॉइंट कि मैंने उपर में लिखाऊ हुआ है तो हम लोग इतना बड़ा स्वामेट यूजना रखें हम लोग सिंप्री क्या वेट अपान एक्टोमिक वेट मॉल्कुल है तो यह काम हम लोग करता है कि इसके लिए में एकना नंभा चोड़ा ना नहीं कि सिंपन समय स्कूचा आता मोल इसके हम लोगे है तो मोल्कुलर मोल्कुलर तो मोल्सक्री यहां अपना मॉल्कुलर या अतम मिकृत तो गीवन वेड गीवन बैट हुद सब्सक्राइब करें एक और तरीका में तुमको बताता हूं घ्यान से देखेंगे यह हर जगा पर हर जगा पर तुम अप्लाइब कैसे काना विड़ा देखो कि हमको क्या मालू है हमको मालू है कि one more जो होता है अब कोशन में क्या है तो इसे काम करो तुम बढ़िया से सब्सक्राइब करना हो ऐसे करना है तो बहुत इसलिक है और कुछ नहीं कि कैसे अपन निकालेगे तो इतना लंबा चोड़ा आप लिगने के जोते हैं आपको कभी ऊपर निचे हो जाता है गीवेट के जगा आपकर तो यह दिक्कत ना हो इसके लिए तो यहां पड़ागा वन मुंद 23 को कौशन भी कर जाए 54 ग्राम देना लेको 54 और हमको पुछाए और है यह कैसे द्वार्व प्वेटीए खताब का ऐसा रिखने के बाद इसको इसने मंदी नेकर नियुकत नियुकत ओड इंडा आपको इ केवल यह काम करने कि ग्राम करना है मोस किल चेव मोस सबना है सब कोई द्यांस दिखना सब इस यह वाल तरीका करो चाहिए वाल इसको यानत ना पड़ेगा इसको यानत नीगी चौने अब डिपेंड दर तर तुम क्या चाहते है यादगने चाहते हो देना नहीं यादगने चाहते हो तो इसको तरीके को याद आए क्लियर है एक ओछा कशिन तो देखते हैं जैसे कुशन गिया है कर दो और चक्ति नंबर ओंग अ कि मोल्स एक पॉर सिष्टी ग्राम का है इसमें तुम्हें निकार तो मैं क्या जिनगा पहला तरिका करने उसको तो मुझे इक्वेल टू गीवेल वेट अपन एक्टोमिक वेट लिए और और बच्चों को आज नहीं करना है करना है यार करना है तो हम याचा नहीं करना है तो हम यह जो हम बोले कि थे कि tada होता है ुसक्ट तो एक वेट कर थे खता होता है तो इसको इसको सब्सक्राइब तो यहां पोश्चन की किता है 60 ग्राम और यहां पर एक्स बोई कर तो अब इसको इसके साथ और इसको इसके साथ तो बंजित नहीं करो तो क्या आएगा 60 इंटी वाइगा 60 और यहां पर यह चीज तो है जिवेड़ेट किता है तो इस साथ के से सब्सक्राइब तो इस साथ है बूला पुराज कर दो कि हमको के अगें कर नंबर और पूछके था नमबर आटम नंबर आटम्स कर लेरें अगे तो इसका कैसे निपाएंगे शोर्ट करेंगे यह जाहां समझें कि नंबर ऑफ है इसमार मोल के कखी मार बता वाइस इदस्तरम नंबर बता दो कि कितने एक्टम साइज तो हमको अगर मोल का हमनों के रिलेशन देखें वन मोल कितना होता है इक्वाइंड दू 6.0 तब एक्वाइंड पावर 20 जी होता है अगर वन मोर अगर कारवन के बात करें पॉर पावन नंड़ पार्वन तो वन मोर इक्वाइंड गोगता है अगर यह दोनों सेन तो यह दोनों भी सें मो जाये हो सो इसका मतरा था क्या मतरा, इसमातर खान Biology, तो इसका मतरा क्या समय के धिस भाल्ट खानल की इछ तो यह दो लिए की सेंग है? Umение सहान खानल के ऐसाना पोट खाना मतरा, तो क्या है? तो आखना कातो, 6.0 double 2 into 10 to the power 23 upon 12 atoms और अज़ लोको बुच्छा ज़े 60 राम किरता ना खेका 60 राम गतेंस गतेंस equal to 6.0 double 2 into 10 to the power 23 upon 12 into 16 अब ज्यान से रेखतें लो ये क्या है 60 डिवें रे 12 atom जो मोल्स जो मोल्स वोगा उसका वो क्या करेंगे 6.0 double 2 into 10 to the power 23 के साथ multiply बुच्छा ज़ेगा तो यहां किरो मार्स करेंगा नंपर अज़े लोको बुच्छा ज़े लोको इवेंगा नंबर of atom is equal to 6.0 double 2 into 10 to the power 23 into मोल्स तो हैं दूड़ी तरीक तो नमबें तरीका तरीका नमबें तरीका तरीक नमबें तरीके कटिकंगें तुमको पुछरी करना है कि वह दबार समाना है कि तुमको लिखना है इसके साथ मनित नहीं कबारो इसको इसके साथ मनित आई का दो तुमको जैसा करना तुमको समझ में आना है कि हमको करना क्या है कि इसके साथ मनित आई कि इसके साथ मनित आई कि इतना इसके वराबर कितना होगा इसके साथ मनित नंबर करना है जिसको नंबर करना है जिसको इसको नीचे लिखना है तो इस लिखे से आप लोग किसी कोशिट को सब्सक्राइब आप एक और लेते हैं जिसने आप बढ़िया समझ में आया है कि एप एक कोश्यर में लेते हैं था और मुदे था और दी वॉल्यूम आफ उक्था ड्लैश। गएस और आच को नंब और शस्था रोट और आप सीजन अधा ड्रेंगन यह मैं फालिय। कि कि हमको क्या पूछा गया है कि यह समझो कि हमको पूछा क्या गया है तो कि इसको कर दो लाग्या है कि अगर हम इसको बजन किया तो पैदा जिसका अब कितना ओलिंग को अकीपाई किया होगा उसको लोग को देख रहा है कि उसका वेट होता है एक मूलका वेट हुनको मालूमि यहां के गना लिपार वन मुलका वेट होता है ने इस इक पर टू ऑप सिस्टीन एक वागल तो इस बात कर दाने हैं यहां के क्या ठीक होता है एक अट्राइट्व दिढ़ा तो दोएंच पर एक शुटीन प्लस इस्टीन इक बाट तो एक मोल तो यहां के लोगों कितना वालिम करता है तो यह सब नहीं निक्पा दिया कि यह दो लोगा से वह गूँगे तो यह दो रहुंगे तो यह दो रहुंगे इस तो वालिटीज आपको इसको रिलेट कर सकते हैं हम दो बहुत सकते हैं कि इस फॉट्वाइब करते हैं इस फॉटीटीड इठेज हैं कि में अटिरीज आए हैं इस नहीं है इतना झौत इला डियाएं है तो यहां के लिटाल की है, 32X, 1.22.4 into 45, चीक है, और X इपर भी क्या हो जाएगा, 22.4 into 45 upon 32, upon 32, तो यह क्या है? उसको है क्या है? क्या है यह है कि अब तो उस्का भालीट ताом भाली करते ह मोर्स को 22.4 निटेल के साथ क्या क्या कर भालीट नाम घया नम्प्लिप्लाई कर दिया है यहां तो यह सब सकते हैं तो इस तरह के सब आपके से बहुत सकता हूं कि ऑप गैस एज इपाल जो जोगे तुएज तो इस तरह के से कर दो भी थो तुम मोस निकालोगे तो भी वही मतलब है और ऐसे करोगे तो भी वही मतलब है तुमको जो अच्छा लाए उसको कर तो सिर्पील में आपके तो आपका सभी देता हूं कुछी लिए बढ़िया से देख लो अगर कभी तुमको मोस पूछे कि भाई बताओ मोस क्यों है तो मोस को जब भी करना होगा तो तुम क्या बोलोगे तुम बोलोगी कि गीवेट वेट गीवन वेट अपन एक्टोमिक या मॉलिक्लर मॉलिक्युलर अगर एक्टम है तो एक्टमिक इसका युशं को करते हैं फार्मुला नॉबर 2 मैंने जैसे तुमको नंबर के बोला तो नंबर नंबर ओफ एक्टम अगा तुमको क्या करना होगा तो अंगो क्या करना तुमको क्या करना 6.022 x 10 to the power 23 x 2 moles चाहिक्त जो भी में होगे अगर मॉल्स तुमको आता ही निकाना तो तुम बाकी सबको सकते हैं अगर तुमको क्या करना 22.4 L तुम निकारना आता है तुम यह तीनोग सकते हैं तुम्लड स्थेक्राइव व्ल्यूम को या मोस्कों तुम नोई राएं भाड़ को। आया के निया मिल्डे पाना चाहिए अब क्या वाक्त है भी किमांद है अज़को मैं इसको इसको मैं किस्टारी कसे वह लिख सकता हूं नंबर ओफ अटम Is equal to 6.0τανोड 2 Increment to the power 23 into given rate upon atomic rate बस आंजलको तब तुमकु ये नंबर के साथ मेंट्ट लेंट करना तो ने गिमेर और इसके रही से मैसे करो कि वॉल्यूम के रही कालना है तो तुमनों को क्या करना है तुम्हें को क्या करना है रहा है तो इसको करो सीदा सब्सक्राइब कि बहुत इसी है कुछ नहीं है इसी तुमको खाली समझ मेहना चाहिए क्या करना है अगर समझ में आ जाता है तो इसको याद इस वीडियो को थोड़ा से लाइक कर देना स्हेर भी कर देना मुझे अच्छा लगेगा मुझे की मोटिवेशन मिलता है कि जब आए बच्चे आप करते हैं का तरीक yapılा करने का प्लेजित-डरीक आपके लिचे जो अप्लेमन कर सिकते करें तो कि तरीके से मुझा सकता है कि बहुता मैं दैया थी कर दिर तो देंस कि एकिपी पैनी कि मालगातार चिलिया एक मिल्ला म want a अवाल आपको में में अनुपा लोगा अऑट तुम लोगा लोगाना अंपना हो तो इसे के बाई क्वेशोन रहेते हैं ताकि तो अगर वेपाई देटी से रिलेटेब पुछ क्वेश्चन आ लाते तो तो नहीं उसाल पर सकते हैं क्याकोलेट इस दी नंबर of moors calculate the number of moors for a gas for a gas of weight उसका weight जो है that is 60 gram and vapor density and vapor density is 20 है कि एक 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 पेंटेशी काट पापने है है कि अब यहां पर एक लगाए तो मोला मास भीडा सब्सक्राइब तो वेट आपकर दिया गया है एक लिए बेट पर लोगे एक पाटू आपनों सो राते हैं थैं सहु तो मेर अमतने आपिन्य और मुलAPT लिये कावता मोस सकते हैं अब नहीं या मोल्स पर थो किऔर परों किपने आपको किपने जीर आप्टों मैं बैट है आ Cor 500 कि यानि कि यह ह्मिन वेट या मास्ट सिय डिया स्विए टो इसेटी ग्रिफॉट्पुट्पट्टी क्या प्रद्टिए तो इसेटी में कि अधिक प्रोट्टी क्या जेंकि कुछ शुपुट्ट्पुट्अ और फॉट पाइए यह हमारे पासद है कि त्रेस पो इस तरह के से अगर वो दिए तो भी अग्मोज निकासकती है कि अगर में लोह को पूरता कि यहां पर बताओ कि इस पॉपाइड अग्या शुपाइड बाइब अब यहां अग्या तो तुमको मैंने वालड़ी कि पॉपाइड और निकालेंगे तो मोस को आपस कित्ता है वालड़ी काई तो इस तरीके से हम लोग चीजों को रिडेट करते हैं और उससे हम लोग क्या करता है ने में करता है तो एक दो चीजे यहां से बढ़िया समझ दो यह वालमने को अच्छे से याद एकर लोग इसी का इपनाई कर्पिक उनको मोस न सब्सक्राइब होता है आगे बात करते हैं हम लोग कि अगर मालों कुछ अलग तरीके से घुमाद रिया जाए तो हम किस तरीके से लिए जहां परक्चे अपसर अपसर जाते हैं तो यहां पर उठादा जाओंगा जिसके बार में इस नेक्चर को हैंड कर देंगे तो नहीं सब्सक्राइब करेंगे तो अभी हमें फिराज कोशिन में लेता हूं जैसे कैल्कुलेट अधी नमबर कि आप हाइडोजन एक हैं एक हैं इन फिप्टी फूर ग्राम और सी एक है अब इस कोशन पर अच्छे क्या पूसे के पता है करें लोग यह नहीं समझें कि हार्डोजन के बात रहे हैं लोग टोटल मीधियन मॉलेक्विल के लिए ही उड़ा के कोशन में सॉल्ट करेंगे बस उनका काम पतम जाओं के लिए बढ़िया हो यह हमने सॉल्ट करें लेकिन कुछ नहीं था वो दूट नहीं पुछ नहीं हिसाए जुआ अब ऐसाम बात करो तो हाई अध्यां से ने कितना है और कितने इसके एंटम्स यह मोलेकुल से उनिकल ज्या यहां पर सबसे पहला है नमबर और और स्टीए पुल्ट मॉलेकुल्स इन ग्राम इस तक कितने नम्डर सब्सक्राइब निकाले कि अब आपको दुसा क्या रही है करेंगे हमको मालूनिक एक मॉल्टूल में चाह्ट जाने लिए वन मॉल्टूल रागें इस पूर है इस मॉल्टूल आपके इस मॉलेटूल मॉल्टूल और चाहिए सब्सक्राइब करेंगे तो हमारेट बार इस पर जाने को रहा है तो हम्हों को कैसे करना है मुझा वे ँष्री फिया पेलन इस पाला नियुकिन को क्या है गजिसा फिकना अगार यह तरुकिटर पार जय कि अटर पावर ट्रीजों नम्र अफ स्कॉल मिटीट्स अटिको नमट ऑलस्ट्रीज फोंड अधिर को फिसक पोर्ट फिस्टों इस तरुम नमट और अग्ए इसके मैंने बता रख रहा आगा नेका लिए कि नवर इसको मॉलीकुलस निकालना है तो उसको 6.0 को मोल्स को अब यह साथ को निकाले है 54 गाले इस तो इस से वेज़गे है डिवेस अपन मॉलीकुला मेज़ अब यहां पर कि यहां पर सी एच वोड़ के भाइब वोला कि आए तो मॉल्ड के लिए को पहले इसका निकाना पड़े तो मॉल्ड कि नमबर नहीं पर देखा एक कि इसके अंदर एक कार्वन है कि इतने तो इनको हम लोग जैसे एड़ करेंगे तो हमारे पास मॉलीकुल का बेटा जाएगा तो यहां पर एसा नहीं सकते हो सी प्लस इतने यह तो इसको सम करोगे तो आपर स्कांस आगे तो यहां पर कार्वन का आपन पर तो इतने बडता जाएगा तो इसके अपर आपर इसके अपर अब नमब स्टो में अब aucun फॉर्ट रिए अब अगा इस्टो जित्री दीये संखलेट इसे शोल तो इधने भी थीद दिएा मिन नूब तो छोलो है सब्सक्राइब करें नहीं तुम्हें पस क्या हूंगे हाइब तो सब्सक्राइब इन 54 ग्राम उसको पहले निकान अपने हैं जो नम्पर मीधियन है इंटु फूर्स का अगर यहां पर पूछा होता है तो एक मोलेकिल के दर हैं तो इस पर होता है सिक्स पॉइंट जिरो नबल टू इन्टु इन्टु दुद फावर 23 इन्टु जो की वेच होता है कि अपर इसका मोलेकुलर वेच किता होता है एक तीन होता है और यहां पर इनकी क्या रहते हैं तो इसका हमारे पसक्राइब कर गया था इसको बढ़िया स्रेक्वेशन आजाया थी वह और किसी का भी नंबर निकालना हो बाद तो मोल्स इंटू एवगेट्र नंबर निकाल जाते हैं अब एक पार्टिकल के अंदर इतने एक तो जो ने निकाले पार्टिकल उसके साथ मॉटिप्राइब कर देना है जैसे वाटर तो वाटर में तो हाइड्रोजन होते हैं तो टोटल पार्टिकल आफ एक च्टू निकाल तो इसको इंटू मॉटिप्राइब करते हैं अगर नाज पास कुछ ऐसा पूछे अमोनिया मोली कि एनस्टी होता है अमोनिया उसमें कुछे की बढ़िए बताओ 17 ग्राम आमोनिया ह है उसमें कितने हाइड्रोजन होंगे तो हम पहले क्यांकर कि 17 ग्राम मतलब कितने मूल होते हैं हुआ कि पुएज पॉइंट्यो होते हैं इसको इत्व कर देंगे बस यह सिंपल से लोजिक जो है आपको इसको बहुत इसी होगा और आगर अगर आपको इसपे उलजे रहोगे तो तो पहुत है आपको बाती बाती को आपको अच्छे से करते हैं अगर आपको अच्छा लगए तो इसको लाइक करें शेयर करें सब्सक्राइक करें में चैनल को और बने रहें मेरे साथ नौक आउट केमिश्टी में केसी